चोटे गाउं का लड़का बन गया बिजनसमेन इस मूवी में आपको देखने को मिल जाएंगे गौरफ, राजकुमार राओ, प्रियंका चोप्रा जोन्स ये मूवी 125 मिनिट की है और इसके प्रेमिस इनाइट स्टेट्स और इंडिया में वेरी कर रहा है तो आपको लीप्स देखने को मिलेंगी और में बात मुझे इसकी लगी जो इसके सिनेमेटोग्राफर वो है पॉल काफी अच्छे सिनेमाटोग्राफर है और काफी जाने माने है दिस मूवी इस डेक्टेड बाई रहीम सर तो बात कर लेते हैं इसके cinematography से ही जो मैंने आपको कहा कि काफी अच्छी लगी क्योंकि transition दिखाया गया है वो काफी शांदार तरीके से दिखाया गया है and end में जो इसका ending है वो भी काफी शांदार है तो जो पूरा flow है वो through the camera work has been done really beautifully तो उसके लिए एक तो हमारे cinematographer और दूस acting की उनने मज़ा आ गया और राजकुमार राओ की तो acting के क्या ही कहने तो मतलब overall जो acting department है उसका वो भी काफी solid लगा मेरे को and I really liked the overall acting department and this movie को थोड़े से words में कर आपको समझाना हो तो क्या है it is well acted and beautifully made movie ये movie basically आपको willpower के बारे में बताती है काफी अच्छा एक drama present करती है and overall this movie is really really nice and well made and you are going to enjoy it चाहे वो एस्थेटिक बात हो गई चाहे वो एर प्लीजिंग हो गई चाहे विजुली प्लीजिंग हो गई हर चीज में ये movie overall अच्छी लग रही है मैं ये नहीं कहूंगा top of the line है but it is good and like इसको आप first priority में भलें मत देखो क्योंकि आज काफी और चीज़े भी आ रहे हैं आप उनको भी देख सकते हो but इसको आप ऐसे देख सकते हो कि हाँ भाई जब वीकेंड पर टाइम मिल रहा है अराम से बैटके इसको देख सकते हो and you won't regret it इसलिए इस movie को मैं दूंगा 10 में से 7 साथ स्राज आप कितना दोगे नीचे comments में जरू बताना वीडिय चले ही तो लाइक जरू करना and do shit with your friends thank you watching guys and as always peace out